नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल kalamstudy में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में चर्चा करेंगे सामान्य विज्ञान के पार्ट सिक्स के बारे में। दोस्तों हमने कुछ दिन पहले एक हज़ार से भी अधिक अति महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज शुरू की थी। सामान्य विज्ञान के एक हज़ार से अधिक प्रश्न हमको करने थे, जिनमें से दोस्तों हमने पांच पार्ट कर लिए और ये छठा पार्ट हम करने जा रहे हैं। दोस्तों यदि आपने अभी तक हमारे पांचों पार्ट नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, तो उन लिंक पर जाकर हमारा पार्ट देखें या हमारे होम पेज पर जाकर हमारे अन्य पार्ट भी देखें। दोस्तों हम वो महत्वपूर्ण प्रश्न आपके लिए लेकर आए हैं जो बार बार एग्जामों में पूछे जाते हैं, चाहे वो फिजिक्स से हो, चाहे केमिस्ट्री के हो, चाहे जूलॉजी बॉटनी के हों, सारे क्वेश्चन मिक्स करके सामान्य विज्ञान के जितने क्वेश्चन बन रहे हैं सब मोस्ट मोस्ट क्वेश्चन हम आपके लिए लेकर आए हैं। वो हर एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, चाहे एसएससी के एग्जाम दे रहे हो आप, बैंकिंग की दे रहे हो, रेलवे की दे रहे हो, आर्मी की दे रहे हो, टीचर की दे रहे हो, या पुलिस की दे रहे हो, या यूपीएससी की दे रहे हो, जो भी आप एग्जाम दे रहे हो, तैयारी कर रहे हो, सभी एग्जाम में general science से जरूर पूछी जाती है। तो इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे सामान्य विज्ञान के पार्ट सिक्स के बारे में। तो देखते हैं दोस्तों सामान्य विज्ञान पार्ट सिक्स। इससे पहले दोस्तों आपसे एक निवेदन है, यदि आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो पहले आप हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें। यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकन घंटे का निशान बना हुआ है उस घंटे के निशान को भी जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो है उनकी सूचना तुरंत आपको मिल सके। तो वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। तो पहला क्वेश्चन है सामान्य विज्ञान पार्ट सिक्स का, वह है वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? तो वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है दोस्तों? बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, यह है थियोफ्रेस्टस है, ये वनस्पति विज्ञान के जनक कहे जाते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसमें ध्वनि की चाल सबसे अधिक होगी? तो किसमें होगी दोस्तों? ध्वनि की चाल है वो सबसे अधिक होती है, वह इस्पात में होती है। तो इस्पात में ध्वनि की चाल सबसे अधिक होगी। अगला प्रश्न है दोस्तों, एक व्यक्ति घूमते हुए स्टूल पर बाहें फैलाए खड़ा है, एकाएक वह बाहें सिकोड़ लेता है, तो स्टूल का कोणीय वेग क्या होगा? तो स्टूल का कोणीय वेग है वह दोस्तों बढ़ जाएगा। मतलब एक व्यक्ति घूमते हुए स्टूल स्टूल घूम रही है, उस पर बाहें फैलाए खड़ा है, एकाएक वह अपनी बाहें सिकोड़ लेगा तो स्टूल का कोणीय वेग है वह कोणीय वेग बढ़ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, चंद्रमा पर एक बम विस्फोट होता है, इसकी आवाज़ पृथ्वी पर सुनाई देती है या नहीं देती है? तो दोस्तों चंद्रमा पर बम विस्फोट होता है तो उसकी आवाज़ है वो पृथ्वी पर सुनाई नहीं देगी। क्यों नहीं देगी ये आप हमें नीचे कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट है, चंद्रमा पर वायुमंडल न होने का कारण क्या है? चंद्रमा पर वायुमंडल न होने का कारण दोस्तों पलायन वेग, पलायन वेग न के कारण वायुमंडल नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट है, यदि किसी सरल लोलक की लंबाई चार प्रतिशत बढ़ा दी जाए तो उसका आवर्तकाल क्या होगा? तो सरल लोलक की लंबाई है वो चार प्रतिशत बढ़ा दी जाए तो उसका आवर्तकाल दोस्तों दो परसेंट बढ़ जाएगा, यानी जितनी परसेंट लंबाई बढ़ाएगी उसका आधा एक बटा दो उसका आवर्तकाल बढ़ जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, एक लड़की झूला झूल रही है, उसके पास एक अन्य लड़की आकर बैठ जाती है, तो झूले का आवर्तकाल क्या होगा? तो झूले का आवर्तकाल दोस्तों अपरिवर्तित रहेगा। नेक्स्ट है, हम रेडियो की गुंडी घुमाकर विभिन्न स्टेशनों के प्रोग्रामों को सुनते हैं, यह संभव है, किसके कारण संभव है दोस्तों? तो यह दोस्तों अनुनाद के कारण संभव है। तो अनुनाद के कारण रेडियो की गुंडी घुमाकर हम जो विभिन्न स्टेशनों पर प्रोग्राम सुनते हैं तो वो अनुनाद के कारण संभव है। नेक्स्ट है, वेंचुरी मीटर से क्या ज्ञात करते हैं? तो वेंचुरी मीटर से दोस्तों जल के प्रवाह की दर ज्ञात की जाती है। जल के प्रवाह की दर किससे ज्ञात की जाती है? तो वेंचुरी मीटर से ज्ञात की जाती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, चौराहे पर पानी के फुहारे में गेंद नाचती रहती है, क्यों? तो चौराहे पर पानी के फुहारे में जो गेंद नाचती रहती है उसका कारण है दोस्तों पानी के वेग अधिक होने से दाब घट जाता है। मतलब पानी का वेग अधिक हो गया तो दाब क्या होता है, घट जाता है। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुपों में इसको शेयर जरूर कर दें, जिससे सब लोगों तक यह पहुंच पाए। नेक्स्ट है दोस्तों, यदि द्रव्यमान परिवर्तित हुए बिना पृथ्वी अपनी वर्तमान त्रिज्या की सिकुड़कर आधी रह जाए तो दिन क्या होगा? तो दिन दोस्तों 12 घंटे का हो जाएगा। नेक्स्ट है, यदि किसी पिंड को पृथ्वी से 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड के वेग से फेंका जाए तो पिंड क्या होगा? यदि किसी पिंड को पृथ्वी से 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड के वेग से फेंका जाए तो वह पृथ्वी पर कभी नहीं लौटेगा, क्योंकि यह दोस्तों ये पलायन वेग है, मतलब वस्तु पलायन कर जाएगी, जिसके कारण वह पृथ्वी पर वापस कभी नहीं लौटेगा। नेक्स्ट है, उपग्रह में समय ज्ञात करने के लिए अंतरिक्ष यात्री को क्या प्रयोग करना चाहिए? तो उपग्रह में दोस्तों समय को ज्ञात करने के लिए अंतरिक्ष यात्री को हमेशा स्प्रिंग घड़ी का प्रयोग करना चाहिए। नेक्स्ट है दोस्तों, यदि पृथ्वी की त्रिज्या एक प्रतिशत कम हो जाए किंतु द्रव्यमान वही रहे और पृथ्वी तल का गुरुत्वीय त्वरण क्या हो जाएगा? यदि पृथ्वी की त्रिज्या दोस्तों एक परसेंट कम हो जाए और द्रव्यमान वही रहे तो पृथ्वी तल का जो गुरुत्वीय त्वरण है वह दो प्रतिशत घट जाएगा, यानी दो परसेंट घट जाएगा। नेक्स्ट है, दाब का मात्रक क्या है? तो दाब का मात्रक है दोस्तों पास्कल है, यह दाब का मात्रक है। नेक्स्ट है, बल का मात्रक क्या है दोस्तों, आप हमें कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट है, खाना पकाने का बर्तन होना चाहिए। तो खाना पकाने का बर्तन है वह दोस्तों उच्च विशिष्ट उष्मा का निम्न चालकता का होना चाहिए, जिससे खाना आसानी से जल्दी पक जाए। नेक्स्ट है दोस्तों, झरने में जब जल ऊंचाई से गिरता है तो उसका ताप क्या होता है? झरने में जल जब ऊंचाई से गिरता है तो उसका ताप दोस्तों बढ़ जाता है, घर्षण के कारण उसका ताप बढ़ जाता है। नेक्स्ट है, केल्विन तापमापी में बर्फ का गलनांक होता है। तो केल्विन तापमापी में बर्फ का गलनांक दोस्तों जीरो डिग्री केल्विन होता है। नेक्स्ट है, बोटनी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा के शब्द से हुई है? तो बोटनी शब्द की उत्पत्ति है वह दोस्तों ग्रीक भाषा के शब्द की हुई है। तो ग्रीक भाषा के शब्द से बोटनी की उत्पत्ति हुई है। बोटनी का अर्थ होता है दोस्तों वनस्पति विज्ञान। वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? मैंने आपको पहले क्वेश्चन में बताया था, यदि आपको याद है तो तुरंत आप कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट है, क्यूरी किसकी इकाई का नाम है? तो क्यूरी दोस्तों रेडियो एक्टिव धर्मिता की इकाई है क्यूरी। नेक्स्ट है, किस रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है? तो बैंगनी रंग की तरंग दैर्ध्य दोस्तों सबसे कम होती है। अगला प्रश्न है, कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर का दरवाजा खोल दिया जाए तो कमरे का ताप क्या होगा? तो कमरे में रखे फ्रिज का दरवाजा खोल दिया जाए तो कमरे का ताप दोस्तों बढ़ जाएगा। अगला है, इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? तो इंद्रधनुष में दोस्तों सात रंग होते हैं, इसलिए उसे इंद्रधनुष कहते हैं। तो सात रंग इंद्रधनुष में पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, सेकेंड पेंडुलम का आवर्तकाल क्या होता है? तो सेकेंड पेंडुलम का जो आवर्तकाल है वह दो सेकेंड होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? तो भारतीय जो साइंस इंस्टीट्यूट है, विज्ञान संस्थान है, वह दोस्तों बेंगलोर में स्थित है। तो बेंगलोर कहाँ स्थित है? कर्नाटक कर्नाटका में स्थित है। नेक्स्ट है, पराध्वनिक विमानों की चाल होती है। तो पराध्वनिक विमानों की चाल दोस्तों ध्वनि की चाल से अधिक होती है। अगला प्रश्न है, भूस्थिर उपग्रह का की पृथ्वी से ऊंचाई होती है। तो भूस्थिर उपग्रह की जो पृथ्वी से ऊंचाई होती है वह छत्तीस हजार किलोमीटर होती है। तो इसका राइट छत्तीस हजार किलोमीटर हो गया। अगला प्रश्न है, चिकित्सा शास्त्र के विद्यार्थियों को किसकी शपथ दिलाई जाती है? तो चिकित्सा शास्त्र के जो विद्यार्थी होते हैं उनको दोस्तों हिप्पोक्रेट्स की शपथ दिलवाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार में रेडिएटर का क्या कार्य होता है? तो कार में दोस्तों रेडिएटर का इंजन को ठंडा करने का कार्य होता है। नेक्स्ट है, मनुष्य के शरीर के ताप होता है। तो मनुष्य के शरीर का जो सामान्य ताप होता है, नॉर्मल टेम्परेचर होता है, वह सैंतीस डिग्री सेल्सियस से होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, दूरदृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति को कौन सी वस्तुएं दिखाई नहीं देती हैं? तो दूरदृष्टि दोष से जो व्यक्ति पीड़ित है उसको दोस्तों निकट की वस्तुएं दिखाई नहीं देती हैं, और जो निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति है उसको दोस्तों दूर की वस्तुएं हैं वह कम दिखाई देती हैं। अगला प्रश्न है, किताब के ऊपर रखे किसी लेंस को ऊपर उठाने पर यदि मुद्रित अक्षरों का आकार बढ़ता हुआ दिखाई देता है तो लेंस कौन सा है? तो वह दोस्तों उत्तल लेंस से होता है। अगला प्रश्न है, यदि किसी लेंस से अक्षरों का आकार छोटा होता हुआ दिखाई देता है तो वो कौन सा देश है, लेंस है? तो वह दोस्तों अवतल लेंस है, ये उसका उल्टा हो गया। अगला प्रश्न है दोस्तों, तारे टिमटिमाते हैं, कारण क्या है? तो तारों के टिमटिमाने का दोस्तों कारण है अपवर्तन के कारण वह तारे टिमटिमाते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक आवेश रहित कण है? तो कौन सा है? तो न्यूट्रॉन है, वह एक आवेश रहित कण है। अगला प्रश्न है दोस्तों, पौधों की आंतरिक संरचना का अध्ययन क्या कहलाता है? तो पौधों की आंतरिक संरचना का अध्ययन है वह शारीरिकी कहलाता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस रंग का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है? तो किस रंग का होता है दोस्तों? तो बैंगनी रंग का अपवर्तनांक है वह सबसे अधिक ही होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, स्वच्छ जल से भरे तालाब की गहराई तीन मीटर प्रतीत होती है। यदि हवा के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक चार बटा तीन हो तो तालाब की वास्तविक गहराई क्या होगी? तो तालाब की वास्तविक गहराई दोस्तों चार मीटर होगी। नेक्स्ट है, लेंस की क्षमता का मात्रक क्या होता है? तो लेंस की क्षमता का मात्रक है वह दोस्तों डायोप्टर होता है। तो डायोप्टर लेंस की क्षमता का मात्रक होता है। अगला क्वेश्चन है, रडार की कार्य प्रणाली निम्न सिद्धांत पर आधारित है। तो रडार की जो कार्य प्रणाली है वह दोस्तों रेडियो तरंगों के परावर्तन के सिद्धांत पर आधारित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूटन की गति के नियमों के अनुसार निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो न्यूटन की गति के नियमों के अनुसार दोस्तों जो द्वितीय नियम से बल की परिभाषा ज्ञात की जाती है यह कथन सत्य है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किसी पिंड के उस गुणधर्म को क्या कहते हैं जिससे वह सीधी रेखा में विराम या एक समान गति की स्थिति में किसी भी परिवर्तन का विरोध करता है? तो उसे दोस्तों जड़त्व कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेजर निम्न सिद्धांतों पर कार्य कर, करती है। तो लेजर है वह दोस्तों विकिरण के उद्दीप्ति सिद्धांत उत्सर्जन के सिद्धांत पर कार्य करती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया? विकिरण का उद्दीप्ति उत्सर्जन सिद्धांत। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को एक लाइक जरूर करें, तो सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप में इसको शेयर जरूर कर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दलदल में फंसे व्यक्ति को लेट जाने की सलाह दी जाती है, क्यों? क्योंकि दोस्तों दलदल में फंसे व्यक्ति को क्षेत्रफल अधिक होने के कारण दाब कम हो जाता है, जिससे वो दलदल में कम फंसता है और उसको बाहर जल्दी निकाल लिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, बर्फ के टुकड़ों को आपस में दबाने पर टुकड़े आपस में चिपक जाते हैं, इसका क्या कारण, क्या कारण होता है दोस्तों? जैसे दो बर्फ के सिल्ले भी हमें लेकर आए, उसको ऊपर नीचे रख दिया जाए तो वो एक दूसरे चिपक जाएंगी, तो उसको उतारने के लिए हमको किसी दूसरे लोहे के तीखे नुकीले वस्तु को काम में लेना पड़ेगा। इसका कारण क्या है दोस्तों? क्योंकि दोस्तों दाब अधिक होने से बर्फ का गलनांक घट जाता है, जिससे वस्तुएं जो बर्फ की है झिल्ली है वो आपस में चिपक जाती हैं। अगला प्रश्न है, मोटर कार में शीतलन तंत्र किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो मोटर कार में जो शीतलन तंत्र होता है वो दोस्तों वह केवल संवहन के सिद्धांत पर कार्य करता है। अगला प्रश्न है, जीवित प्राणियों के शरीर में होने वाली निम्नलिखित में से कौन सी एक प्रक्रिया पाचक प्रक्रिया है? तो वह दोस्तों प्रोटीन का एमिनो अम्लों में, में विघटन होता है, वह एक प्रक्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक टेलीविज़न में दूरस्थ नियंत्रण के लिए किस प्रकार के विद्युत चुंबकीय विकिरण का प्रयोग किया जाता है? तो उसमें दोस्तों हर्ट्ज व लघु रेडियो तरंगों का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, मीथेन जिसके वायुमंडल में उपस्थित है वह क्या है दोस्तों? तो मीथेन दोस्तों बृहस्पति के वायुमंडल में उपस्थित है तो वह बृहस्पति है। नेक्स्ट है, प्रोटीन के पाचन में सहायक एंजाइम कौन सा है? तो प्रोटीन के पाचन में जो ट्रिप्सिन है वह सहायक एंजाइम है, तो ट्रिप्सिन इसका राइट आंसर हो गया। दोस्तों ये था हमारा आज का पार्ट सिक्स। इसके अलावा दोस्तों आगे का पार्ट हम जल्दी लेकर आएंगे। हमारा वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों आप हमें नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकन घंटे का निशान बना हुआ है उस घंटे के निशान को भी जरूर दबा दें, जिससे हमारे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सूचनाएं तुरंत आपको वीडियो डालते ही मिल सके। धन्यवाद दोस्तों।